Hey, this is Kamil and you watching kam dzyn. तो दोस्तों आज की जो वीडियो हमारी है उसमें मैं बताऊंगा कि आप किस तरह से ऑनलाइन meme क्रिएट कर सकते हैं, वो भी फ्री बिल्कुल, ठीक है। और भी उसमें कई चीज़ें हैं जो मैं बताऊंगा। तो जो मेन चीज़ है वो meme क्रिएट है, बाकी चीज़ें और भी चीज़ें और सॉफ्टवेयर और तरीके से कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा to get triple T tips, trick and tutorial. So without making any further ado, let's get start this video. So welcome back दोस्तों, मैंने अपना Laptop खोल लिया स्क्रीन। तो इसमें आपको मैं जो बताऊंगा वो ऑनलाइन तरीका है meme जनरेट करने का, ठीक। अब जो वेबसाइट मैं बता रहा हूँ आपको उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और ऐसे ही अगर आपको वेबसाइट पसंद है, फ्री वेबसाइट्स, तो मुझे कमेंट करिएगा मैं कहाँ से आप फ्री वीडियो डाउनलोड करेंगे, कहाँ से आप फ्री इमेजेस एचडी क्वालिटी में डाउनलोड करेंगे विदाउट एनी रॉयल्टी और कॉपीराइट इश्यूज़। ओके, तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उन पे भी वीडियो बनाऊंगा और आपको बता भी दूंगा। तो इसमें आप कई चीज़ें कर सकते हैं। चलिए मैं देखता हूँ। तो वेबसाइट का नाम क्या है, I love E I M G, I love image dot com, ठीक। तो ये वेबसाइट का नाम है और ये बिल्कुल फ्री है। तो ये मेरी वेबसाइट खुल गई। अब देखिए इसमें क्या-क्या चीज़ें दे रखा है। कंप्रेस इमेज, इमेज को अगर आपको कंप्रेस करना है, ठीक है, उसको जिफ में बनाना है। रीसाइज इमेज, बहुत से लोग फ़ोटो खींचते हैं। फॉर एग्जांपल आपने घर में फ़ोटो खींची और आप चाहते हैं कि आपकी फ़ोटो पासपोर्ट साइज़ हो, या ऑनलाइन फॉर्म में बहुत बार आप लगाते हैं, या आप फ़ोटो खुद से खींच के उसको निकलवाना चाहते हैं पासपोर्ट साइज़ में, तो अपनी इमेज को रीसाइज़ यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। क्रॉप इमेज, क्रॉप इमेज आपको पता ही है कि इमेज के कुछ पोर्शन को कट करना, ठीक है, तो वो क्रॉप इमेज हो गया। कन्वर्ट टू जेपीजी, अब जैसे तुम्हारी अलग-अलग फाइल में है इमेज, तो आप उसको जेपीजी में कन्वर्ट कर सकते हैं, समझे। मान लीजिए पीएनजी में है, आप जेपीजी में कर लीजिए, एसवीजी में है, आप जेपीजी में कर लीजिए। अब कन्वर्ट फ्रॉम जेपीजी, अब जेपीजी से किसी अलग फॉर्मेट में आपको कन्वर्ट करना है तो उसको भी इस सा-, इस साइट से कर सकते हैं और ये बहुत इजी है। तो मैं अभी बेसिकली meme जनरेटर पे आ रहा हूँ अभी, तो ये सब भी आप खोल के देखेंगे पता चल जाएगा ईजिली। फोटो एडिटर, फ़ोटो एडिटर, अब जैसे फ़ोटोशॉप में है वैसे इसमें भी कुछ हद तक आप इफेक्ट लगा सकते हैं, हल्के फुल्के एडिट कर सकते हैं अपनी, अपनी इमेजेस को। वाटर मार्क इमेज, अब आपने कोई इमेज बनाई या कोई इमेज आप अपलोड कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे या कमर्शियली, तो आप अपना वाटर मार्क भी इस इमेज पे डाल सकते हैं, ठीक है। आप इमेज क्रिएट कर रहे हैं या आप, आपने इमेज खींची है, फ़ोटो खींची है, तो इस पे ला के आप वाटर मार्क डाल सकते हैं आसानी से। meme जनरेटर, ठीक है, तो ये हमारा meme जनरेटर है। अब इसमें दो ऑप्शन और भी हैं, H T M L to image और रोटेट इमेज। तो हम meme जनरेटर पे जाते हैं, meme जनरेटर पे क्लिक करिए आप। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको कस्टम टेम्पलेट चाहिए या आपको इमेज अपलोड करनी है। तो अगर आप अपनी इमेज को अपलोड करके उसमें एडिट करके एक meme बनाना चाहते हैं तो कोई इशू नहीं है। आप चाहते हैं जो सिलेक्ट टेम्पलेट है, जो आजकल ट्रेंडिंग memes हैं उनको ही यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। अब मैंने सिलेक्ट टेम्पलेट किया। अब यहाँ पे देखिए ये सारे ट्रेंडिंग इमेजेस हैं जो आपने memes में देखे होंगे, ठीक है। देखिए ये, ये सब ट्रेंडिंग इमेजेस हैं। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब मान लीजिए मैं ये, ये वाली इमेज यूज़ करता हूँ, यूज़ दिस इमेज। मेरे थंबनेल में भी यही इमेज है। तो अब यहाँ पे ऊपर आ रहा है राइट योर टेक्स्ट, ठीक है, राइट योर टेक्स्ट। तो टेक्स्ट मैं लिखता हूँ पहले, टेक्स्ट का कलर मैं कर लूँगा ब्लैक, ठीक है। फॉन्ट शेडो वाइट ही रहने देता हूँ, टेक्स्ट कलर कर लिया मैंने ब्लैक। अब मैं इसको एडिट करूँगा। अब मैं meme बनाऊँगा धनिया, ठीक। अब इसको मैं ले आया, इसको मैं ले आया यहाँ पे, और इस वाले जो ऊपर वाला है इसको मैं हल्का सा घुमाऊंगा तो ये घूम जाएगा। अब इस जो लिखा है आपने ना, इसका यहाँ से आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। एरियल लेना चाहे एरियल हो गया, ठीक। जो भी फॉन्ट आपको सूटेबल लगे वो आप ले सकते हैं ईजिली। अब मान लीजिए आपको यहाँ पे भी टेक्स्ट ऐड करना है, ठीक है, तो ये या देखिए यहाँ पे केवल टेक्स्ट नहीं, आप यहाँ पे इमेज भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे एक इमेज लगा लीजिए और यहाँ पे एक इमेज लगा लीजिए। अब मैं एक टेक्स्ट और ऐड करता हूँ और इसका भी कलर मैं लेता हूँ ब्लैक, ठीक है। तो अब मैं डालूँगा यहाँ पे पुदीना। अब ये धनिया पुदीना मैंने क्यों डाला, क्योंकि देखिए जो ये meme का थीम है, अब ये कंफ्यूज है, ठीक है। तो धनिया और पुदीना में कंफ्यूज है क्योंकि दोनों लगभग सेम दिखते हैं, हरे हैं। तो जो लोग सब्जी वब्जी नहीं खरीदते हैं वो लोग हमेशा इसमें कंफ्यूज होते हैं। तो अब इसको मैंने यहाँ पे लगाया पुदीना और इसको मैंने थोड़ा सा रोटेट कर लिया और इसका फॉन्ट भी मैं एरियल ले लेता हूँ, ठीक है। तो अब ये मेरी meme हो गई। अब जैसे नीचे ये है, इस, इस टेक्स्ट को मैं डिलीट कर सकता हूँ, ठीक। ये मैंने डिलीट कर दिया। अब ये जैसे ये यहाँ पे हट गया। अब ये नीचे जैसे ये कुछ आ रहा है ना, तो इसको आप क्रॉप कर सकते हैं किसी भी तरह से। आप अपने पेन को यूज़ कर सकते हैं जो आपके लैपटॉप्स में होता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे ये मैंने meme बना लिया, अब आप meme जनरेट पे क्लिक करेंगे, जनरेट meme, तो ये meme आपका प्रोसेस करेगा और यहाँ से आप अपना meme डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कोई साइन अप नहीं करना है, कोई लॉगिन नहीं करना है, ये meme डाउनलोड हो गया हमारा। अब इसको आपने जहाँ भी रख रखा होगा सेविंग में, वहाँ पे आपको दिखा देगा, ठीक। तो ये मेरा meme मैंने एक पहले बनाया था, अब ये दूसरा भी मेरा हो गया। तो अब आप इसको देखिए एडिट किया तो ये क्या खुल के आया, पेंट। अब यही पेंट से आप ये इसको हटा सकते हैं। एक तो तरीका ये इरेजर का यूज़ कर सकते हैं, इरेजर का यूज़ कर सकते हैं, ये देखिए, ठीक, ये आपने इसको साफ कर दिया, ठीक है। तो ये आपकी इरेजर के हेल्प से आपने साफ कर लिया। अब ये आपका meme बन गया बढ़िया से। इसको आप सेव कर लीजिए और जहाँ भी ये अपलोड करना चाहते हैं, आप रोज़ एक meme आप क्रिएट करना चाहते हैं तो उस तरह से बढ़िया बढ़िया इस पे meme बना के आप क्रिएट कर सकते हैं। इसमें और भी meme के टेम्पलेट हैं, कोई भी आप उठा लीजिए जो आपको सूटेबल लगे, ठीक। देखिए इसमें नीचे स्क्रॉल करके आएंगे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप आराम से meme क्रिएट कर सकते हैं और उसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। आपको कोई साइन इन नहीं करना है, कोई लॉगिन नहीं करना है, ठीक है।
तो ये जो फ्री वेबसाइट है इसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप चेकआउट करके अपना क्रिएट कर सकते हैं meme. और meme के अलावा भी आपको जो चीज़ करना हो, जिसमें उसमें मैंने बताया था कि रिसाइज़ वगैरह, जे पी जी टू, ये सारी चीज़ें कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।